Ground Zero, किसानों की आवाज, मजदूरों की आवाज, विद्यार्थी की आवाज, और आप देख रहे हैं जनता की आवाज, the Anuj Hanumat show. भारत जैसे लोकतांत्रिक देश में जनता को एक ऐसा नौकरशाह चाहिए होता है जो बेहद सरल हो, ईमानदार हो और जनता को ही सर्वोपरि मानता हो। लेकिन ये मुमकिन कैसे होगा? क्या ये सपना है? और अगर ये हकीकत है तो हकीकत में ऐसा नौकरशाह क्या आपने कभी देखा है? जी हाँ, हम आज आपको मिलाएंगे एक ऐसे ही नौकरशाह से जिसमें दम है, उसके कार्य करने में सरलता नजर आ रही है और इसीलिए हम कह रहे हैं कि बंदे में है दम। स्वागत है आपका Ground Zero में, मैं अनुज हनुमत आपके साथ और हमारे खास कार्यक्रम the Anuj Hanumat show में आपका स्वागत है। और आज हम बात करेंगे 2015 बैच के IAS अधिकारी शिवशरणप्पा जी एन की, जो कि चित्रकूट के अभी हाल ही में जिलाधिकारी नियुक्त किए गए हैं। बेहद ही सादगी पूर्ण व्यवहार के लिए शुरुआत से ही लगातार फरियादियों के बीच एक अलग जगह बना चुके हैं जिलाधिकारी। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इस जिलाधिकारी के कार्य व्यवहार को लेकर इसलिए भी बातें शुरू हो गई हैं क्योंकि अब जब आप कलेक्ट्रेट जाएंगे और आप जन सुनवाई के लिए आपके हाथ में प्रार्थना पत्र होगा तो आपको जिलाधिकारी कार्यालय में उनके गेट के पास खड़े अर्दली से अब आपको बात नहीं करनी पड़ेगी, अब आपको गुहार नहीं लगानी पड़ेगी, क्योंकि कार्यालय के जो गेट हैं जिलाधिकारी के वो खोल दिए गए हैं। खुद जिलाधिकारी ने ये जो नीति है वो अपनाई है और वो भी इसलिए अपनाई है क्योंकि जनता का हर एक व्यक्ति, चाहे वो गरीब हो, मजलूम हो, शोषित हो, मध्यम वर्ग का हो, अमीर हो, हर व्यक्ति के लिए अब ये रास्ता एक सरल रास्ता होगा। और जो समय फिक्स किया गया है वो दोपहर 12 बजे तक का है। सुबह 10 बजे से लेकर 12 बजे तक आप जन सुनवाई में जिलाधिकारी से मिल सकते हैं। और ये इसलिए भी अहम है क्योंकि अब तक जिलाधिकारी से मिलना भी एक बड़ी जद्दोजहद मानी जाती है इस छोटे से ज़िले में। हर व्यक्ति का यह सपना होता है कि वह जिलाधिकारी से बात करें, अपनी समस्या रखें, क्योंकि स्थानीय स्तर पर जब वो थक जाता है, हार जाता है, तो उसकी उम्मीद का आखिरी ठिकाना जिलाधिकारी होते हैं। लेकिन जब जिलाधिकारी ही सरल, सौम्य और ईमानदार पूर्ण कार्य करने वाला व्यक्ति आ जाए तो लोगों की आशाएं जगती हैं। और तब जब इस लोकतांत्रिक देश में एक ऐसा अधिकारी आए जिसे देखकर हर व्यक्ति उससे अपने मन की बात कहना चाहता है।
आज हम आपको ये दृश्य दिखा रहे हैं, दृश्य चित्रकूट जनपद का है, जो कि भगवान राम की कर्मस्थली है। उसके साथ साथ अनगिनत असंख्य उन साधु संतों की भी कर्मस्थली है जिन्होंने अपना जीवन यहाँ रहकर तपस्या में बिता दिया और शायद यही कारण है कि कहा जाता है कि यहाँ के कण कण में ईश्वर का वास है। और इस धर्मनगरी में यहाँ की जनता भी यह भाव अपने हृदय में रखती है और शायद यही कारण है कि यहाँ के जिलाधिकारी को शुरुआत के कुछ ही महीनों में जनता इतना पसंद कर रही है। मैं आपको ये भी बता दूं कि जिलाधिकारी शिवशरणप्पा जी एन ग्रामीण इलाकों में लगातार जा रहे हैं, चौपालें लगा रहे हैं। ये कार्यक्रम सरकारी ज़रूर हैं, लेकिन इन कार्यक्रमों में उनकी सीधी जो मुलाकात है वो जनता से हो रही है और यहीं पे एक अधिकारी का जनता से जो जो मिला मिलाप नज़र आ रहा है वो बेहद अच्छा समझ में आ रहा है। फिलहाल अभी शुरुआत में जिलाधिकारी के कार्य व्यवहार से जनता को ये लग रहा है कि उनके उलझे हुए मसले सुलझ जाएंगे, उनकी जो समस्याएं हैं उससे वो उबर जाएंगे। जिलाधिकारी यह भी कोशिश कर रहे हैं कि जनपद की जितनी भी तहसीलें हैं वहां पर पदस्थ अधिकारी लगातार जनसुनवाई करें और उस जनसुनवाई का एक रजिस्टर बनाएं जिसमें नोट करें, स्थानीय स्तर पर अगर कोई आता है उसकी समस्या नोट की जाए, क्या निस्तारण हुआ यह भी उसे बताया जाए और एक पारदर्शिता के साथ यह कार्य करने की कोशिश की जा रही है। मैं आपको बता दूं कि जो जिलाधिकारी हैं चित्रकूट के, वह इससे पूर्व कानपुर में थे, कानपुर में नगर निगम में वह पदस्थ थे और 2015 बैच के IAS अधिकारी हैं शिवशरणप्पा जी एन, जिनके स्वभाव को लेकर लगातार जो खबरें हैं वो आ रही हैं। फिलहाल अगर हम इनके शैक्षणिक जीवन की बात करें तो यह बेहद ही स्कॉलर व्यक्ति रहे हैं अपने जीवन में और जो इनका होम डिस्ट्रिक्ट है वह बेंगलुरु है, कर्नाटक में, और यह 2015 में IAS अधिकारी हुए हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इनका यह पहला जिलाधिकारी के रूप में पहला जिला है। इससे पहले यह म्यूनसिपल कमिश्नर रहे हैं नगर निगम कानपुर में, उससे पहले सीडीओ रहे हैं यह देवरिया में, उसके पहले ज्वाइंट मजिस्ट्रेट रहे हैं गाजीपुर में और उसके पहले जौनपुर में असिस्टेंट मजिस्ट्रेट रहे हैं, यानी कि असिस्टेंट कलेक्टर। और शुरुआत में यह अंडर ट्रेनिंग रहे हैं, मसूरी में इन्होंने वहाँ से ट्रेनिंग की है, 2016 में इन्होंने ट्रेनिंग की है और अब यह चित्रकूट जनपद के जिलाधिकारी बने हैं 25 छः 2024 को। तो अब देखना होगा कि धर्मनगरी चित्रकूट जो कि आकांक्षी जिला है और शिक्षा और स्वास्थ्य को लेकर लगातार जद्दोजहद कर रहा है, और पूर्व के जिलाधिकारियों ने जो लकीर खींची है उस लकीर को यह कितना आगे ले जाएंगे, यह इनका एक कार्यकाल बताएगा। फिलहाल लोगों की उम्मीदें बढ़ गई हैं क्योंकि इनका ईमानदार स्वभाव और जनता से संपर्क, सीधा जो मिलाप है वह जो ये कर रहे हैं, उससे ग्रामीणों और जो यहाँ के लोग हैं उनके बीच एक उम्मीद जगी है और लोगों का कहना है कि शायद यही लोकतंत्र है और ऐसा ही अधिकारी हमें चाहिए कि जब हम बात करने जाएं तो कोई बीच में ऐसा व्यक्ति ना आए जिससे कारण हम अधिकारी से अपनी बात ना रख पाएँ। धन्यवाद।
जी, इसमें माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश के क्रम में सारे प्रशासन के अधिकारियों को हम लोगों ने बताया है कि जन सुनवाई का टॉप प्रायोरिटी दिया जाए और सभी लोगों की जो सुनवाई है उसमें अधिकारियों से भी बात करें और नीचे एंड तक उसका समस्या का समाधान करने की कोशिश करें।